हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत करता हूं फिर से हमारे नए यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं, हम अपने पशुओं को CPE 240 advance कब देते हैं और CPE 240 advance देने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, मैं आज आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। अगर दोस्तों आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं एनिमल से रिलेटेड वीडियो आप सबके लिए लाता रहता हूं। तो दोस्तों सबसे पहले हम CPE 240 advance को ओपन करेंगे और सबसे पहले हम बात करेंगे इसे हम देते क्यों हैं अपने पशुओं को। होता क्या है, कभी-कभी हमारी पशु जो होती है वो दूध ऑटोमेटिक कम कर देती है या फिर धीरे-धीरे दूध कम कर देती है, या फिर आपके पशुओं का दूध बढ़ाना है, तब हम अपने पशुओं को CPE 240 advance देते हैं। और देते कैसे हैं, आप इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है। आपको अपने पशु को 100 से 200 एम एल तक देना है दिन में एक बार। दोस्तों ये हमारी भैंस है, हम उसको कम से कम 200 एम एल देंगे, क्योंकि इसमें हमारी काफ़ी बड़ी भैंस खाती है। तो देख सकते हो किस प्रकार से हम दे रहे हैं। सेम आपको इसी प्रकार से एक नियमित रूप से देना है। देने, देना के बाद हम दोस्तों बात करेंगे इसकी प्राइस कितनी होती है। सबसे पहले अगर हम बात करें इसकी प्राइस की, तो केवल दो सौ रुपये में आपको 500 एम एल मिल जाएगी, जिससे आपके काफ़ी अच्छा दूध में इंक्रीज होगा। साथ ही साथ हम अब दूसरे अपने गाय जहाँ होती है उसको भी देंगे, ताकि उस गाय का भी हमारे दूध बढ़े। दोस्तों हम अपने सभी गायों को इसी प्रकार से देंगे। दोस्तों हमारे हाथ में था दो पाँच सौ एम एल का CPE 240 advance, जो कि हमने कब अपनी भैंस को काफ़ी ज़्यादा दे दिया। मुझे आइडिया नहीं था देने के लिए, इसलिए थोड़ा जल्द ही ख़त्म हो गया। लेकिन दोस्तों आपको आप 100 से 200 एम एल अपने पशुओं को देना, उससे ज़्यादा आप इससे मत देना, क्योंकि दोस्तों आपको देने से कोई बेनिफिट नहीं होगा। इसका जो डोज होता है वह 100 से 200 एम एल तक होता है, तो उसके लिए आप यह दवा दे सकते हो सीपी अपने पशुओं में दूध बढ़ाने के लिए। दोस्तों इसके देने का तरीका बहुत ही आसान है, आप इसे चारे में दे सकते हो, आपका पशु आराम से चारे को खा जाएगा। साथ ही साथ अगर आप इस दवा को डाल दिए हो, दवा के डालने के बाद आपको जो थोड़ा सा भूसा रहता है, जिसे हम चारे कहते हैं, उसे ऊपर से थोड़ा हिला लेना पड़ेगा, ताकि जो ये दवा है अच्छे से मिक्स हो जाए, ताकि हमारी पशु इसे अच्छे से खा सके। आप देख सकते हो हम इसके बाद इसे मिक्स करेंगे ताकि हमारी पशु खा सके। कभी-कभी कोई पशु नहीं खाती है, अगर इसलिए हम मिक्स कर देंगे तो हमारी सारी पशुएं इसे खा जाएंगी। सेम आपको भी इसी प्रकार से द-, दवा डालने के बाद मिक्स करना है, जिस प्रकार से हम कर रहे हैं। तो दोस्तों यह हमारा वीडियो आपको कैसा लगेगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम होती है आप हमारे वीडियो में कमेंट करें, हम आपके लिए पर्सनली वीडियो लेकर आएंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद हमारे यूट्यूब फैमिली मेंबर।